Hello friends, welcome back once again on Awaken Brains. दोस्तों, आप सबका एक बारी फिर से Awaken Brains यूट्यूब चैनल पर मैं वेलकम करता हूं, स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। जी हां दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं how JKSSB should declare their results of the different post so that the maximum number of seats jobs shall be filled by the aspiring and unemployed candidates of Jammu and Kashmir as well as JKSSB. कहने का मतलब ये है कि jkssb जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस बल्क में कर रहा है और एग्जाम आए दिन आए हफ्ते कंडक्ट करवा ही रहा है, तो कैसे एक ओपिनियन की तरह हम ये बात कर रहे हैं यहाँ पे कि कैसे jkssb को अपने रिजल्ट्स इन फ्यूचर जो आने वाले टाइम में डिक्लेयर करने चाहिए ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो है वो एडजस्ट हो सके और maximum number of unemployed candidates को जॉब्स मिल सके। एक ओपिनियन वीडियो है, आप बने रहिएगा इस वीडियो के साथ शुरू से लेकर लास्ट तक। चैनल पर अगर आप नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसी तरह के लेटेस्ट और अपडेटेड कंटेंट्स को देखने के लिए, इंटरेस्टिंग, अ, कंटेंट्स को देखने के लिए, जॉब रिलेटेड कंटेंट को देखने के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना ना भूलें। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। तो चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं how JKSSB should declare their results of different post so that the maximum number of seats jobs shall be filled by the aspiring and unemployed candidates of JKSSB as well as J&K. आप सब जानते हैं कि jkssb हर हफ्ते आए दिन 10-15 दिन के अंदर अब जॉब्स के रिलेटेड जो OMR बेस्ड हो या ऑनलाइन एग्जाम हो वो कंडक्ट करवा ही रहा है। तो अब इस के चलते मेरे माइंड में यह आया कि हम जो है उन जॉब्स की तरफ नज़र मारें कि जिनका रिजल्ट अभी आना है और उनमें कॉमन जो स्टूडेंट्स हैं बहुत सारे होंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं उन्हीं जॉब्स की बात कर रहा हूँ जिसमें जो है ग्रेजुएशन जो है क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया रखा गया, बेसिक एलिजिबिलिटी रखी गई है। जहाँ पे ग्रेजुएशन रखी गई है तो वहाँ पे आपको पता है कोई स्पेशल स्किल, अ, या कोई स्पेशल डिप्लोमा डिग्री सर्टिफिकेट नहीं रखा गया है। तो जनरल ग्रेजुएशन जिसमें ऑल ग्रेजुएट्स जो है एलिजिबल होंगे उन एग्जाम्स की और उन जॉब्स की मैं बात कर रहा हूँ। तो आपको पता ही होगा कि अनएम्प्लॉयमेंट के कारण बहुत सारे candidates graduation based examination form fill करते हैं। उसके अलावा टेंथ और ट्वेल्थ जिसमें बेसिक एलिजिबिलिटी है वो वाले फॉर्म भी बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स अप्लाई करते हैं। इसी के चलते मैंने एक टेबल तैयार किया है, एक छोटा सा, उसमें दिखाने की कोशिश की है कि किस तरह से जो है जॉब का नाम क्या है, उसका पे लेवल क्या है, उसकी वैकेंसीज क्या है और उसका किस तरह से, क्योंकि हमेशा इंसान जो है वो ग्रोथ चाहता है लाइफ में। अगर आप सबको यहाँ पे एक बात मैं और बता दूं एग्जाम्पल के तौर पे, अगर लेवल 6 की जॉब है आपने अप्लाई किया है, लेवल 5 की जॉब के लिए अप्लाई किया है, लेवल 4 की जॉब के लिए अप्लाई किया है और लेवल 2 के लिए अप्लाई किया है, तो अगर पहले रिजल्ट आता है लेवल टू का तो आप ये वाली जॉब जो है ऑप्ट करोगे, और फिर अगर रिजल्ट निकलता है फोर का तो आप ये वाली ऑप्ट करोगे, यहाँ पे ये वाली रह जाएगी, आ, मतलब वैकेंसी हो खाली हो जाएगी। फिर आप फोर से अगर फाइव की तरफ आओगे तो यहाँ फोर वाली वैकेंट रह जाएगी, फिर फाइव से सिक्स। तो कहने का मतलब ये है कि अगर हमें कोई बताए कि लेवल सिक्स से लेकर लेवल जो फाइव, लेवल फोर और लेवल टू में आप कौन सी जॉब लोगे, तो मैक्सिमम jkssb के कैंडिडेट कहेंगे कि लेवल सिक्स की जॉब होनी चाहिए, क्योंकि फाइनेंशियली हर एक इंसान स्ट्रांग होना चाहता है लाइफ में। अब हुआ क्या है कि ग्रेजुएशन के बेस पे बहुत सारी ऐसी जॉब्स आई हैं आजकल जिनके एग्जाम्स कंडक्ट हो रहे हैं और आगे होने वाले हैं, तो कैंडिडेट हमेशा चाहता है अपनी लाइफ में इम्प्रूव करना। तो मैं उन्हीं जॉब्स के बारे में यहाँ पे वीडियो लाया हूँ। अब एक ओपिनियन भी देना चाहता हूँ कि किस तरह से jkssb को रिजल्ट्स डिक्लेयर करने चाहिए इन फ्यूचर, ताकि हमेशा कैंडिडेट जो है हायर जॉब की तरफ पहले ही चला जाए, ताकि उसको लोअर जॉब वाली जो है उसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ना हो और वो उस नीचे वाले कैंडिडेट को चांस मिल जाए ताकि वो वैकेंट ना रहे। अब मैं यहाँ पे दोबारा पढ़ लेता हूँ। I am considering only jobs in which graduation और टेंथ और twelfth was the basic eligibility. I am here excluding all those jobs in which some technical qualification was required. मैं वो जॉब्स इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे, वैसे तो बहुत सारी बन जाती हैं, मैंने उनको नहीं लाया यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे बेसिक एलिजिबिलिटी ग्रेजुएशन टेंथ और ट्वेल्थ के बेसिस पे मैंने ये डेटा आपके सामने लाया है। This video is shared only for the purpose of knowledge purpose के लिए। It is not necessary that JKSSB जो है यही पैटर्न फॉलो करे for declaring the results. It's only opinion जो मैं दे रहा हूँ, और ये वेरी भी कर सकता है। आप जो वीडियो देख रहे हैं पर्सन टू पर्सन वो भी इसमें वेरी कर सकता है उनका ओपिनियन। मेरा ओपिनियन ये कहता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस वीडियो में सीरियल नंबर मैंने लगाया है, पोस्ट का नाम लगाया, पे लेवल लगाया और टोटल वैकेंसी लगाया। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे प्रेफरेंस दी है जेके पुलिस की सब इंस्पेक्टर की पोस्ट को, क्योंकि वो लेवल सिक्स की जॉब है, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं और वैकेंसी बारह सौ है। तो हमेशा इंसान चाहता है कि हमें हायर जो रैंक वाली जॉब मिले। तो jkssb जिन एग्जाम्स को कंडक्ट करवा रहा है उसमें मैंने सीरियल नंबर वन पे रखा है कि पहले इस तरह से रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए। सबसे पहले होना चाहिए जेके पुलिस सब इंस्पेक्टर का रिजल्ट डिक्लेयर, सो that ये बारह सौ वैकेंसीज फिल हो जाएं। उसके बाद होना चाहिए फाइनेंस इंस्पेक्टर का। हालांकि अभी वो एग्जाम नहीं आई है डेट उसकी, लेकिन आनी चाहिए। मैं ये कह रहा हूँ कि इस तरह से जब ये अठारह वैकेंसीज इनकी लेवल सिक्स की जॉब है ये, ये फिल होंगी। उसके बाद थर्ड पे होना चाहिए finance accounts assistant F A A, level five की जॉब है और नौ सौ बहत्तर वैकेंसीज हैं। इसका तीसरे नंबर पे रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए और गैप के साथ होना चाहिए। और उसके बाद फॉरेस्टर की लेवल फाइव वाली पोस्ट है, दो सौ पचास वैकेंसीज हैं। उसके बाद चौथे नंबर पे ये रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए। पांचवें पे फॉरेस्ट प्रोटेक्शन फोर्स के अंदर जो है फॉरेस्ट प्रोटेक्शन फोर्स इंस्पेक्टर, ये क्योंकि आप टेबल यहाँ देख सकते हैं नीचे चला गया है तो यहाँ पे मैं दिखा दूँ। तो ये लेवल फाइव की जॉब है, साठ वैकेंसीज हैं forest inspector, forest protection force में फॉरेस्ट इंस्पेक्टर लेवल फाइव की ये भी जॉब है। पाँचवें नंबर पे इसका रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए। छठे पे जो है मेरा ओपिनियन है कि finance sub inspector level four की जॉब है, सिक्सटी टू टोटल वैकेंसीज हैं। उसके बाद फिर रेवेन्यू में पटवारी आप सब जानते हैं वन फोर्टी टू, अभी इसका एग्जाम कंडक्ट वगैरह इसका स्टेटस आप जानते होंगे क्या चल रहा है। और उसके बाद स्टॉक असिस्टेंट लेवल फोर की जॉब 125 वैकेंसीज हैं यूटी कार्डर में। वेटनरी यूटी कार्डर मतलब कि सारे डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाकर, क्योंकि अब तो मेरिट ओपन बनता है सभी डिस्ट्रिक्ट्स में आपस में। तो उसके बाद वेटनरी फार्मासिस्ट है, 116 वैकेंसीज हैं। उसके बाद मैं चाह रहा हूँ यहाँ पे दसवें नंबर पे रखा है मैंने पंचायत सेक्रेटरी को तेरह सौ पचानवे पोस्टों के लिए। तो ये जब ऊपर वाले रिजल्ट डिक्लेयर होंगे वो लोग, उनको भी पता है यहाँ पे लेवल टू की जॉब है तो बेटर क्या है हमारे लिए फाइनेंशियली। हाँ, कोई एक ऑड नंबर होता है, कोई ऐसा इंसान भी होता है जो ऊपर वाली जॉब को छोड़ के नीचे आना चाहता है, वो अलग इशू है। लेकिन एक सही इंसान जो है, नॉलेजेबल इंसान जो है, फाइनेंशियली ग्रो करने वाला इंसान जो हमेशा अपर लेवल को ही चूज़ करेगा। तो इसलिए मैंने नंबर टेन पे रखा पंचायत सेक्रेटरी को, लेवल टू की जॉब है जो तेरह सौ पचानवे वैकेंसीज है। उसके बाद मैंने नीचे लीस्ट प्रेफरेंस में सबसे नीचे रखा वाइल्ड लाइफ गार्ड को जो है वन हंड्रेड एट वैकेंसीज के साथ। तो ये मेरा ओपिनियन था कि ये जो मेरी ग्यारह पोस्टें मैंने निकाल के लाई हैं अलग अलग नोटिफिकेशन से, based on their name of the post, pay level of the post, vacancy of the post. तो मेरा एक ओपिनियन है कि इस तरह से रिजल्ट डिक्लेयर होने चाहिए ताकि कैंडिडेट्स जो हैं, अनएम्प्लॉयड यूथ जो है वो एडजस्ट हो सके ज़्यादा से ज़्यादा और वो जंप ऑन ना करे। एक वैकेंसी में अगर उसका नाम आ गया, कहीं जॉब डिक्लेयर हो गया, लेवल टू पे लग गया और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गई, ज्वाइनिंग डाल दी, तब तक लगा पता कि लेवल फोर वाला रिजल्ट आ गया और वो उसका लेवल फोर का रिजल्ट भी आ गया, अब वो वहाँ रिज़ाइन करके यहाँ चला जाएगा। तो इस तरह से ये हौच पौच मचता ही रहेगा और अंत में जो है लास्ट पे देखा जाए दो सालों के बाद, तीन सालों के बाद इन सारी वैकेंसीज में या जॉब्स में कहीं ना कहीं और वैकेंसीज रह गई होंगी या रह जाएंगी और ऑब्वियसली वो रहेंगी। इस तरह से मैं ये चाहता हूँ, मेरा एक ओपिनियन है, आप क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं, ज़रूर अपने कमेंट बॉक्स में लिखें। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, इंटरेस्टिंग लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो मेरा एक छोटा सा वीडियो था, ओपिनियन बेस्ड वीडियो था, यहाँ पे जो मैंने ग्रेजुएशन टेंथ ट्वेल्थ की बेसिस पे पोस्टें ली हैं, jkssb को किस तरह से रिजल्ट डिक्लेयर करने चाहिए ताकि maximum candidates, maximum number of candidates, unemployed youth जो है वो एडजस्ट हो सके और वैकेंसीज जो है ना रहे, पीछे बैकलॉग ना रहे और कैंडिडेट्स जो है रिज़ाइन करके एक जॉब छोड़ के दूसरी जॉब ना पकड़े, क्योंकि ये common students, common candidates, common aspirants इन जॉब्स में घूम रहे हैं, उन्होंने सभी चीज़ों के लिए अप्लाई किया है। अगर हम ऊपर jkssb की, jkpsi की पोस्ट के नीचे चलें तो, क्योंकि वहाँ पे तो अभी पीएसटी और पीईटी कंडक्ट हो रहा है, वो 7200 या 7600 के करीब करीब ही रहे हैं। बाकियों में तो आप सब जानते हैं मैक्सिमम नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स जो है फॉर्म भरा ही होगा। तो यही था मेरा वीडियो, यही था छोटा सा ओपिनियन। मैं दोबारा से जाने से पहले मैं बोलना चाहता हूँ आप सबको कि अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो thank you so much for watching this video. Do not forget to like, share, comment and subscribe. मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, किसी नेक्स्ट अपडेट और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। All the best and God bless you all.